हेलो दोस्तों, मेरा नाम मान सिंह राठौर और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको काफ़ी वीडियो में बताया है कि मैंने Suzuki Motor Gujarat है तो उस कंपनी में मैंने काम है तो वो किया हुआ है, जो कि फोर व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग है तो वो करती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जब मैं उस कंपनी में काम कर रहा था तो दोस्तों उस वीडियो में मैं काम करते करते एक दिन मैं रो पड़ा। दोस्तों उस दिन मैं बहुत ही ज़्यादा रोया था, मेरे आंसू वगैरह सब कुछ आ गए थे। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि मैं वहां पे क्यों रो पड़ा, मुझे रोने के लिए किसने मजबूर है तो वो किया था। तो दोस्तों अगर आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे हो या फिर काम करने के लिए जा रहे हो तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल साबित होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों जब मेरी ज्वाइनिंग हुई थी तो सबसे पहले सात आठ दिन की ऑफिस में बैठाकर ट्रेनिंग है तो वो दी थी। तो दोस्तों उस ट्रेनिंग को लेने के बाद फिर काम करने के लिए लाइन पे भेजते हैं। तो दोस्तों जब मुझे काम करने के लिए लाइन पर भेजा था तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब कोई नया व्यक्ति काम करने के लिए लाइन पर जाता है तो उसको पंद्रह से बीस दिन किसी ट्रेंड कर्मचारी के साथ काम है तो वो करना होता है। तो दोस्तों इसी तरीके से मैंने भी किसी ट्रेंड कर्मचारी के साथ काम है तो वो किया था और मैंने उसके साथ काम है तो वो पंद्रह से बीस दिन सीखा था। दोस्तों जब मैं लाइन पर काम करने के लिए गया था तो वहाँ पहले से एक महाराष्ट्र का लड़का है तो वो काम कर रहा था, उसी ने मुझे काम करना सिखाया था। दोस्तों वो है काम करने में बहुत ही ज़्यादा निपुण लड़का था, उसको काम है तो बहुत अच्छे तरीके से आता था। तो दोस्तों जब मैं काम सीख रहा था तभी उसने मुझे बता दिया था कि बेटा तू मेरे जाने के बाद एक दिन ज़रूर रोएगा, क्योंकि जिस तरीके से अभी तुझको दस बारह दिन हो गए और तेरे काम की जो स्पीड है तो वो बिल्कुल भी नहीं है। मैं इस काम को मात्र पाँच से छः दिन में ही सीख गया था, लेकिन तुमको दस से बारह दिन हो गए तब भी ये काम तुमको अच्छे तरीके से नहीं आ रहा है, तुम इस काम को नहीं कर पाओगे और एक दिन यहाँ पे काम करते हुए तुमको रोना ज़रूर पड़ेगा। तो दोस्तों ये बात मुझे तभी उसने बोल दी थी, लेकिन दोस्तों उस टाइम पे मैंने इस बात को ज़्यादा गौर नहीं किया था, क्योंकि वह लड़का मुझसे मजाक है तो वो बहुत ही ज़्यादा करता रहता था, क्योंकि वह काम करने में उसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा थी। वह काम करने के बाद फिर वह थोड़ी देर के लिए खड़ा हो जाता था और उस टाइम पे वह मुझसे बातें और मजाक करता रहता था। तो दोस्तों इसीलिए मैंने उस बात पर ज़्यादा गौर है तो वो नहीं किया था। और दोस्तों इस तरीके से उसने मेरे साथ लगभग बाईस से पच्चीस दिन उसने मेरे साथ काम है तो वो किया था, फिर उसे कंपनी ने निकाल दिया था। जैसे कि आप सभी को पता है कि सुजुकी कंपनी मात्र सात महीने के लिए ही लेती है। फिर दोस्तों मुझे अकेले ही काम करना पड़ रहा था, लेकिन दोस्तों काम करने की मेरी स्पीड उतनी नहीं थी जितनी की होनी चाहिए थी। तो मुझे काम करने में बहुत सारी प्रॉब्लम है तो वो आती थी।
लेकिन दोस्तों सुजुकी कंपनी आपको ये बोलती है कि अगर आपको काम करने में कहीं पे भी प्रॉब्लम आती है तो आप एंड ऑन खींचिए, उसके बाद आप सुपरवाइज़र को बुलाइए, उनको बताइए कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो वो आपको हेल्प करने के लिए किसी दूसरे कर्मचारी को कहेंगे, फिर वह कर्मचारी आपकी हेल्प करेगा। तो दोस्तों जब जब मुझे प्रॉब्लम आती थी मैं ऐसा ही करता था, लेकिन दोस्तों यह मेरा रोज़ का ही काम हो गया था, मुझसे वहाँ पे काम है तो वो हो रहा हो नहीं रहा था। मैं बहुत कोशिश की लेकिन मेरी स्पीड है तो वो बढ़ ही नहीं रही थी। लेकिन दोस्तों अगर मेरे साथ ऐसा हो रहा था तो सुपरवाइज़र को मेरा काम है तो वो चेंज करना था, ऐसा मैं सोच रहा था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और दोस्तों मैं यहाँ पे अपने सुपरवाइज़र को गलत नहीं बोल सकता, क्योंकि मेरे जैसे काम करने वाले उनको बहुत सारे मिले होंगे जो उन्होंने अपने तरीके से हैंडल किए होंगे। दोस्तों रोया मैं तब था जब मेरे सुपरवाइज़र कहीं थोड़ी देर के लिए चले गए थे और उस समय डीएटी जो कि पॉलीटेक्निक करके सुपरवाइज़र के नीचे ज्वाइन होता है और हम लोग यहाँ पे आईटीआई करके जाते हैं, तो आईटीआई और सुपरवाइज़र के बीच में जो काम करता है उसको डीएटी बोलते हैं। तो दोस्तों उस समय उसने मेरी हेल्प करने की बजाय उसने मुझे गाली दी और वह मुझसे उल्टा सीधा बोलने लगा कि तुमको दो मंथ हो गए, तुमको काम नहीं आया, ये है वो है वगैरह वगैरह। तो दोस्तों फिर मैंने यहाँ पे अपने डीएटी को बोला कि देखो भाई, जॉब करने के लिए यहाँ पर आप आए हो और जॉब करने के लिए यहाँ पर मैं आया हूँ, गाली वगैरह आप यहाँ पे शब्द हैं तो ऐसे शब्द आप यहाँ पे यूज ना करो। दोस्तों ये सब बोलते बोलते मैं रो भी रहा था। अब मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ तो ये मैं आपको यहाँ पे सरल सरल शब्दों में बता रहा हूँ। और दोस्तों उस टाइम पर मैं रो तो रहा था, रोने के साथ ही मैं काफ़ी कुछ बड़बड़ा भी रहा था। दोस्तों मुझे गुस्सा भी आ रहा था और डीएटी भी मुझसे उस टाइम पे काफ़ी जो बहस है तो वो कर रहा था। वो बोल रहा था कि तुम घर जाओ, ये है वो है, तो इस यहाँ पे काम नहीं हो रहा है वगैरह वगैरह। तो दोस्तों उस टाइम पर मैं वहाँ पे मतलब कि काम छोड़ के मैंने कहा कि हाँ यहाँ पे मुझसे काम है तो वो नहीं हो रहा है और मैं यहाँ पे काम करने के लिए अपना जो हंड्रेड परसेंट है तो वो मैं दे चुका हूँ, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पे काम है तो वो मैं नहीं कर पा रहा हूँ, तो लाओ मैं तो यहाँ पे रिजाइन दे के और अपने घर जाता हूँ। और मैंने अपने डीएटी को बोला कि या तो मेरा काम है तो वो चेंज करवा दो, नहीं तो मैं घर पे ही जा रहा हूँ, सर से बोल देना मैं तो यहाँ पर रिजाइन दे जाऊँगा। और दोस्तों ये सब कुछ तब हो रहा था जब लाइन चालू थी, और आप जानते हो कि जब लाइन चालू होती है और एक कर्मचारी अपना काम है तो वो ना करे तो आगे की पूरी लाइन चलनी ही बंद हो जाती है। जब तक कि कोई कर्मचारी अपना काम नहीं कर देगा तो लाइन आगे बढ़ेगी ही कैसे। दोस्तों इस बात का मुझे बहुत ही ज़्यादा टेंशन था, लेकिन दोस्तों डीएटी की बातें मुझे काफ़ी ज़्यादा बुरी लग रही थी, इसलिए मैंने काम को छोड़कर और मैं ब्रांच पे जाके बैठ गया, जहाँ पे कि जाके रेस्ट करते थे तो मैं वहाँ पर जाके बैठ गया। और दोस्तों जब भी अचानक इस तरीके से किसी को प्रॉब्लम होती है तो वहाँ पे कुछ एक्स्ट्रे लड़के होते हैं जो कि काम करने के लिए तुरंत आ जाते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से मेरी जगह पे वहाँ पे और लड़के हैं तो वो काम करने के लिए आ गए थे और मैं वहाँ पर बैठा था। और दोस्तों मैं इस तरीके से बैठा था कि अब तो यहाँ पे मुझसे काम है तो वो हो ही नहीं रहा, अब तो बस मुझे घर जाना है, मुझसे यहाँ पे काम है तो वो होगा ही नहीं। फिर दोस्तों कुछ समय बाद जो सुपरवाइज़र सर थे तो वो आए, उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या हुआ, तुम यहाँ पर क्यों बैठी हो, कि तो आपको यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, कुछ पेट वगैरह में दर्द है ऐसा वैसा तो नहीं हो रहा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे अपने सुपरवाइज़र सर को सारी बात बताई। फिर वो डीएटी के पास गए और कुछ समय बाद फिर मेरे पास आए तो उन्होंने कहा कि जाओ अब वो लड़के वहाँ पे काम कर रहे हैं तो उनकी जाके हेल्प करो। और मेरे सुपरवाइज़र सर ने मुझे अच्छे तरीके से और प्यार से कहा था, इसलिए मैं उनसे यहाँ पे कुछ भी नहीं कह सका और सब बातों को भूल कर मैं फिर से काम करने लगा। लेकिन दोस्तों लगभग एक महीने बाद जब मैं सर से रेस्ट के टाइम पर मैं बैठ के बातें कर रहा था तो तब मैंने उनसे पूछा था कि सर अब उस दिन मुझे डीएटी ने इतना सब कुछ बोला और आपने उससे कुछ भी नहीं कहा। तो मुझसे सर ने कहा कि आपको कैसे पता कि मैंने उससे कुछ नहीं कहा। तो मैंने कहा कि सर मेरे सामने तो कभी कुछ कहा ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि अगर मैं तुम्हारे सामने ही उसको बोलता तो उसकी क्या वैल्यू रहती, फिर इतने लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, इतनी बड़ी टीम है, क्या उसकी कोई वैल्यू रहती, क्या उसकी कोई बात मानता। मैंने उससे बहुत कुछ कहा था, ये मत समझो कि तुम्हारे सामने नहीं कहा तो उससे कुछ भी नहीं कहा होगा। तो दोस्तों इतनी सी बात थी, लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता रहा हूँ तो ये बात छोटी लग रही है, लेकिन उस टाइम पे ये बात मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात हो गई थी। तो दोस्तों इस वीडियो से आप ये सीख सकते हो कि कोई भी व्यक्ति अगर वहाँ पे पहले से काम कर रहा है तो उसको काफ़ी सारा एक्सपीरियंस है, तो उसकी बातें आपको माननी चाहिए। या फिर मैंने उस व्यक्ति की बातें मानी होती जिसने मुझे काम है तो वो सिखाया था, तो उसने मुझे बोला था कि तू यहाँ पे एक दिन रोएगा। तो दोस्तों उसकी सारी की सारी बातें सच हो गई थी और मैं वहाँ पे एक दिन ज़रूर रोया। दोस्तों इसके अलावा और भी कई किस्से हैं जो कि मेरे साथ वहाँ पे हुए थे, तो वो मैं आपको किसी आगे वीडियो में बताऊँगा। अब इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना या फिर ना करना दोस्तों ये आपकी मर्जी होगी।